हेलो दोस्तों दोस्तों आज बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करेंगे। स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त, गणतंत्रता दिवस 26 जनवरी। ध्वजारोहण और झंडा फहराने में क्या अंतर है? लगभग 90 परसेंट भारतीयों को ध्वजारोहण और झंडा फहराने में अंतर नहीं मालूम है। तो दोस्तों, भारतीय होने के नाते आपको ये अंतर जरूर पता होना चाहिए। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस कहते हैं। इस दिन झंडे को नीचे से रस्सी द्वारा खींचा जाता है, ऊपर ले जाया जाता है और फिर खोलकर फहराया जाता है, जिसे ध्वजारोहण कहते हैं। जबकि 26 जनवरी को गणतंत्रता दिवस को झंडा ऊपर ही बंधा रहता है और जिसे खोलकर फहराया जाता है। और भी अंतर हैं, जैसे 15 अगस्त को प्रधानमंत्री द्वारा लाल किले पर ध्वजारोहण किया जाता है, क्योंकि 15 अगस्त 1947 को जब हमारा देश स्वतंत्र हुआ था उस समय हमारा संविधान नहीं था। उस समय हमारे देश के प्रधानमंत्री ने ही ध्वजारोहण किया था, इसलिए 15 अगस्त को प्रधानमंत्री लाल किले पर ध्वजारोहण करते हैं। जबकि 26 जनवरी गणतंत्रता दिवस को ऐसा नहीं होता। गणतंत्रता दिवस को जो भी भारत का राष्ट्रपति होता है उसके द्वारा तिरंगा फहराया जाता है, क्योंकि 26 जनवरी को भारत का अपना संविधान था और संविधान का प्रमुख व्यक्ति राष्ट्रपति होता है, इसलिए 26 जनवरी गणतंत्रता दिवस को राजपथ पर राष्ट्रपति के द्वारा तिरंगा फहराया जाता है। दोस्तों, अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और ऐसी ही जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।